हेलो, इस वीडियो में हम लेटर एम रिलेटेड जितने भी सारे idioms & phrases हैं sp Bakshi बुक में, वो सारे एक एक करके डिस्कस करेंगे। आई होप आप जितने सारे प्रीवियस लेक्चर्स हैं वो सारे को आप रेगुलरली देखे हो और उसको रिवाइज किए हो लेटर ए से लेके लेटर एल तक। So without wasting our time let's get started. सबसे पहला idiom, make both ends meet. क्या मतलब है इसका? दोनों एंड को मीट करना, मतलब एक, मतलब दो लकीर, मान लो कि दो लकीर चल रहा है, ठीक है, एक लकीर और दूसरा लकीर, दोनों को इक्वली लेके जाना। मतलब ये पॉइंट जहाँ पे है और ये पॉइंट भी उसको ही ऐसे ही लेके जा रहे हो। ऐसा नहीं है कि ये आगे चले जा रहा है और ये पीछे रुक जा रहा है और ये आगे चला जा रहा है, ये पीछे रुक जा रहा है, ना, दोनों इक्वली जा रहा है। ये तो रहा लिटरल मीनिंग, लेकिन ये किस मीनिंग से बोला, बोला गया है? ये इडियम का जो भावना क्या, क्या व्यक्त, मतलब व्यक्त कर रहा है यहाँ पे भावना, मेक बोथ एंड्स मीट। दोस्तों इसका मतलब है कि जितना हमारा औकात है उतना में रहना, ठीक है, जितना हमारा हैसियत है उतना में रहना। और, और एक इडियम का ये एक वर्सन है जो कि हम बोलते हैं कि, अ, पैर उतना ही फैलाओ जितना हमारा चादर है, ठीक है, चादर जितना है पैर उतना ही फैलाओ। तो जितना हमारा लिमिट है उतना में ही हमें रहना चाहिए। तो मेक बोथ एंड्स मीट का मतलब है to live within one's means. तो ये तो रहा हिंदी में मैंने समझा दिया, लेकिन इसका इंग्लिश में अब तो आपको याद रखना ही पड़ेगा क्योंकि एग्जाम में चार ऑप्शन तो हिंदी में नहीं देगा, इंग्लिश में देगा। तो live, to live within one's means, to live within one's means, one's means, जितना हमारा हैसियत है उतना में ही जीना। मेंड वंस फेंसेस, इसका मतलब क्या है दोस्तों? मान लो कि दो दोस्त हैं और दोनों के बीच में लड़ाई हो गया है। अब हमेशा तो लड़ते नहीं रहेंगे, कभी ना कभी तो शांति बनाए रखना होगा, शांति बनाना पड़ेगा उनके बीच में। तो जब हम शांति बनाए रखने की और या शांति बनाने की कोशिश करते हैं तो उसे हम बोलते हैं mend one's fences, to make peace. इसका मतलब क्या है इंग्लिश में? To make peace, to make peace मतलब शांति बनाना। नेक्स्ट देखो, make, make a clean breast, मतलब दिल साफ कर देना। मान लो कि मैं आपको बोलूँ कि अपने तुम्हारे दिल में जितनी जो भी चीज़ है और उसको साफ कर दो, मतलब क्लियरली बोल दो।
तो मैं क्या बोलने की कोशिश कर रहा हूँ कि तुम्हारे अंदर जो सीक्रेट्स है वो मुझे बता दो, है कि नहीं? यही मैं बोलने की कोशिश कर रहा हूँ ना कि तुम्हारे अंदर जो सीक्रेट्स है वो मुझे बता दो। तो मेक ए क्लीन ब्रेस्ट का मतलब है दोस्तों टू कन्फेस, कन्फेस करना मतलब जो सीक्रेट्स हैं उसको बता देना, दिल साफ कर देना, टू कन्फेस। तो इसको English में आपको याद रखना होगा टू कन्फेस। नेक्स्ट क्या देखो, मेक अमेंड्स। अमेंडमेंट, आपने अमेंड वर्ड सुना होगा, अमेंडमेंट कॉन्स्टिट्यूशन, अगर आप इंडियन पॉलिटी पढ़े हो तो उसमें आपने अमेंडमेंट, अमेंड वर्ड आपने सुना होगा। अमेंडमेंट का मतलब क्या होता है? संशोधन करना। संशोधन वर्ड कहाँ पे आता है? जहाँ पे हमने कोई चीज़ को पहले से डिक्लेयर करके रखा हुआ है या पहले से हमने एक रूल बना दिया और बाद में हम कोई एक कारण के वजह से उसमें चेंजेस लाना चाहते हैं, तो हम क्या करेंगे? हम संशोधन करेंगे उस चीज़ का। उसको क्या बोलते हैं English में? अमेंडमेंट बोलते हैं उसको। तो टू मेक अमेंड्स, ठीक है। मेक अमेंड्स का मतलब क्या है? मान लो कि कुछ लॉस हो गया किसी का फैमिली में, मान लो कि किसी का डेथ हो गया, अब उस इंसान को तो वापस नहीं ला सकते ना, लेकिन उनका जो पीड़ा है, उनका जो कष्ट है, उसको कम करने के लिए हम कुछ कर सकते हैं, जैसे कि हम फाइनेंशियली हेल्प कर सकते हैं। तो हम हम क्या कर रहे हैं वहाँ पे? हम अमेंड कर रहे हैं वहाँ पे। हम उसका तो पूरा रिकवरी कर नहीं सकते, जो लॉस हुआ उसको तो हम दे नहीं सकते, लेकिन हम कुछ हद तक उनका पेन को कम कर सकते हैं। तो मेक अमेंड मतलब दोस्तों आ, कुछ पेन को कम कर देना, ठीक है, थोड़ा कुछ पेन को कम कर देना। तो English में हम इसको क्या याद रखेंगे? To give compensation, to give compensation, compensation. Make the most of, make the most of का क्या मतलब है दोस्तों? टू यूटिलाइज फुली, मतलब पूरा कंप्लीटली यूटिलाइज करना, मतलब मैक्सिमम यूटिलाइज करना, मैक्सिमम यूटिलाइजेशन, इसको याद रखो, मैक्सिमम यूटिलाइजेशन। चाहे वो समय के बारे में बात कर रहा हो, चाहे वो पैसों के बारे में बात किया जा रहा है, चाहे वो मैन पावर मैन पावर के बारे में बात किया जा रहा है, तो कुछ भी हो, मेक द मोस्ट ऑफ का मतलब है फुल्ली यूटिलाइज करना और मैक्सिमम यूटिलाइजेशन करना, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, मूव हेवन एंड अर्थ, क्या मतलब है इसको? हेवन मतलब क्या है? स्वर्ग, स्वर्ग को मूव करना, और अर्थ मतलब क्या है? पृथ्वी, पृथ्वी को मूव करना। दोस्तों ये लिटरली पॉसिबल है नहीं, है कि नहीं?
कभी भी मैंने स्टार्टिंग से ही बता रहा हूँ कि idioms & phrases को कभी भी लिटरल मीनिंग में कभी मत लेना। ऐसा कभी पॉसिबल ही नहीं है कि स्वर्ग और पृथ्वी को कोई हिला रहा है, लेकिन इसके पीछे का भावना को समझने की कोशिश करो कि हेवन और अर्थ को अगर हिलाने की कोशिश किया जा रहा है तो मतलब क्या है यहाँ पे। इसका मतलब ये है कि ताकत बहुत ज़्यादा लगाया जा रहा है, ठीक है, पूरा ही ताकत लगाया, लगाया जा रहा है यहाँ पे। तो मूव हेवन एंड अर्थ का मतलब क्या है कि फुल्ली पोटेंशियल अपना दिखाना, पूरा ताकत लगा देना, मतलब जितना आप ट्राई करो, मान लो कि आप एग्जाम क्रैक करने की कोशिश कर रहे हो, पूरा जान लगा दे रहे हो, तो हम बोलते हैं, हम बोल सकते हैं कि you are moving heaven and earth. इसका मतलब क्या है, आप फुल्ली मतलब पूरा ताकत लगा रहे हो। तो English में क्या याद रखना है इसको, to try utmost, to try utmost, ठीक है। मेक श्योर का मतलब क्या है, मेक श्योर का मतलब है दोस्तों कंफर्म करना, टू कंफर्म, टू कंफर्म। जैसे कि हम, आप इस टाइप के फ्रेजेस सुनोगे, सुने होगे कि मेक श्योर कि तुम जहाँ जा रहे हो कि वो जगह सेफ हो, मेक श्योर करना कि वो जगह सेफ हो। क्या मतलब है उसका, कंफर्म कर लेना कि वो जगह सेफ है कि नहीं। तो मेक श्योर का मतलब क्या है, टू कंफर्म। नेक्स्ट इडियम क्या देखो, make neither head nor tail, मतलब ना हेड गिरा ना टेल, ना हेड डाल सके ना टेल, मतलब क्या है भैया बीच में रह गए। बीच में मतलब क्या है, कोई कंक्लूजन ही नहीं निकला। इसका मतलब क्या है, ये तो लिटरल मीनिंग हो गया, लेकिन ये कौन सा भावना यहाँ पे व्यक्त कर रहा है, ये ये कहने की कोशिश कर रहा है कि कुछ भी क्लियर नहीं हुआ, मतलब कुछ भी समझ में नहीं आया, ना हेड आया ना टेल आया, कुछ भी समझ में नहीं आया, नॉट टू अंडरस्टैंड। English में क्या याद रखना है इसको, not to understand, not to understand, ठीक है। मूट पॉइंट का मतलब क्या है, मूट पॉइंट का मतलब है a debatable point. Debatable point मतलब जिस पॉइंट पे डिबेट किया जा सकता है, डिबेट किया मतलब जाने वाला पॉइंट। मान लो कि कोई एक पॉइंट मतलब कोई एक कंक्लूजन पे नहीं पहुँचा है, आधा अधूरा रास्ते पे पहुँचा हुआ है, जहाँ पे दस लोग दस टाइप के ओपिनियन दे के जा रहे हैं, तो उसको बोलते हैं डिबेटेबल पॉइंट। मतलब अभी तक डिसाइड ही नहीं हुआ है वो चीज़, ठीक है, कोई कंक्लूजन में पहुँचे नहीं है, तो ए डिबेटेबल पॉइंट बोल सकते हैं मूट पॉइंट को, ए डिबेटेबल पॉइंट, या हम बोल सकते हैं अनडिसाइडेड, अनडिसाइडेड क्योंकि अभी तक डिसीजन फाइनल हुआ नहीं है, तो उसको बोलते हैं moot point. Meet one's Waterloo, क्या मतलब है इसका? इसका मतलब है दोस्तों to face final defeat, to face final defeat. अब देखो एक राजा है, वो अपना युद्ध जीते ही जा रहा है, जीते ही जा रहा है, एक मतलब एक से एक जो युद्ध है वो करते जा रहा है, वो जीतते जा रहा है, लेकिन फाइनली वो वाटरलू पे मीट किया, मतलब उसका जो वाटरलू है उसके साथ वो मीट किया, उसका मतलब ये है कि वो फाइनली अपना डिफीट को फेस किया, मतलब एक ऐसा युद्ध आया जहाँ पे वो हार गया। तो मीट वंस वाटरलू का मतलब क्या है? To face final defeat. Next देखो man of letters. Man of letters का मतलब क्या है दोस्तों? यहाँ पे जो लेटर है ये चिट्ठी के बारे में बात नहीं किया जा रहा है दोस्तों, यहाँ पे अक्षरों के बारे में बात किया जा रहा है, लेटर, ठीक है, A B C D E F G H, इसके बारे में बात किया जा रहा है। तो मैन ऑफ लेटर मतलब दोस्तों पढ़े लिखे इंसान को मैन ऑफ लेटर्स बोला जाता है, मतलब English में क्या बोलते हैं इसको? Literary person, literary person, literary person बोलते हैं, ठीक है। पढ़े लिखे इंसान को English में मतलब ईडियम में बोला जाता है मैन ऑफ लेटर्स। अब देखो सेंटेंस में लिटरेरी पर्सन भी यूज किया जा सकता है, है कि नहीं, लेकिन लिटरेरी पर्सन की जगह पे हम मैन ऑफ लेटर्स अगर यूज कर दें तो थोड़ा सुंदरता बढ़ जाता है सेंटेंस का। तो एग्जैक्टली idioms & phrases का रोल वही है कि सेंटेंस का सुंदर को, मतलब सेंटेंस को थोड़ा सुंदर बढ़ाया जाए, सेंटेंस का जो सुंदरता है उसको बढ़ाया जाए। तो idioms & phrases का रोल वही होता है English लैंग्वेज में। मेक लाइट ऑफ का मतलब क्या है? Not to care, not to care. समझा रहा हूँ मैं इसको मतलब क्या है, देखो नॉट टू केयर मतलब उतना केयर नहीं करना, मतलब लाइटली लेना। जैसे कि देखो आपने ये फ्रेज सुना होगा, नॉर्मली आप जब बातचीत कर रहे होते हो, दो दोस्त बैठे हैं और या बहुत सारे दोस्त बैठे हैं, उनमें से अगर कोई सीरियस हो रहा है या कोई दुखी हो रहा है तो उसको हम बोलते हैं क्या है यार, चिल कर, लाइटली ले चीज़ों को, ठीक है। क्या बोल रहे हैं हम वहाँ पे? लाइटली ले चीज़ों को, मतलब ज़्यादा सीरियस मत हो, हल्के में ले चीज़ों को। तो मेक लाइट ऑफ का मतलब वही है, नॉट टू केयर, मतलब लाइटली लो। नेक्स्ट क्या देखो, मिदास टच। मिदास टच दोस्तों इस टाइप का टच है जो कोई भी मेटल को सोना में बदल दे, कोई भी चीज़ को सोना में बदल दे। अब लिटरली ऐसा जो ऐसा इस टाइप का टच तो कुछ होता है नहीं कि टच किया सोने में बदल गया। ये ये कहने की कोशिश कर रहा है कि जहाँ पे फेलियर हो, अगर किसी ने टच किया, मतलब कोई इंसान अगर उस टाइप उसका अगर मिदास टच है, मतलब वो सक्सेस फेलियर को भी सक्सेस में कन्वर्ट कर देता है। ये ये चीज़ को कहने की कोशिश कर रहा है। मिदास टच मतलब कि कुछ भी वो छुए वो सोने में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। तो मिदास टच को हम English में क्या याद रखना, a touch which turns anything into gold, a touch, a touch which turns anything into gold. समझ में आया? Man of parts, man of parts का मतलब क्या है दोस्तों? मैन ऑफ पार्ट्स का मतलब है दोस्तों, जिस इंसान के अंदर क्वालिटीज़ हैं, ठीक है, मैन ऑफ स्किल बोल सकते हो आप उसको, जिसके अंदर स्किल्स हैं, जिसके अंदर क्वालिटीज़ हैं, तो ए मैन ऑफ क्वालिटीज़ को ए मैन ऑफ पार्ट्स बोला जाता है। ए मैन ऑफ क्वालिटीज़, इसको इडियम में बोला जाता है man of parts. Mealy mouthed का मतलब क्या है? मीली माउथेड का मतलब है दोस्तों जो बहुत ही सॉफ्टली बात करते हैं, बहुत ही मतलब मधुर आवाज़, सॉफ्ट स्पोकन बोला जाता है। English में क्या बोला जाता है? सॉफ्ट स्पोकन, मधुर आवाज़ वाले। तो मधुर आवाज़ वालों को मीली माउथेड बोला जाता है, क्योंकि वो जो उनका जब वाणी होता है बहुत ही मधुर होता है। मैन ऑफ स्ट्रॉ का मतलब क्या है? स्ट्रॉ मतलब दोस्तों जो जिससे हम कोल्ड ड्रिंक पीते हैं, जब पतला सा एक पाइप आपने देखा होगा, स्ट्रॉ। अगर मैन ऑफ स्ट्रॉ मतलब जो इंसान स्ट्रॉ जैसा है, उतना पतला है, दुबला पतला, तो उसको हम क्या बोलते हैं? वो वीक है। तो मैन ऑफ स्ट्रॉ जो इडियम है एक वीक पर्सन को इंडिकेट यहाँ पे कर रहा है इडियम। तो एक, एक वीक पर्सन को हम अगर हम वीक नहीं बोलेंगे, उसको हम बोलेंगे इडियम में ए मैन ऑफ स्ट्रॉ, ताकि उसको भी बुरा ना लगे, थोड़ा सुंदर सा लैंग्वेज हम यहाँ पे यूज कर देते हैं। तो मैन ऑफ स्ट्रॉ मतलब क्या है? A weak person, a weak person. Mince matters, mince matters का मतलब क्या है दोस्तों? आ, गोलमाल करना, बातों को, बातों का गोलमाल करना। मान लो कि आपको घर में सच सच बताना है और आपने सच नहीं बता के आपने गोलमाल कर दिया, बातों को घुमा फिरा के आप बता रहे हो, सच जो है उसको छुपा के ढोंग कर रहे हो आप अपने घर के सामने, मतलब घर वालों के सामने, घर के सामने तो नहीं। मिन्स मैटर मतलब क्या, English में क्या याद रखना है? टू हाइड द ट्रूथ, मतलब सच को छुपा के बी प्रिटेंड करना, मतलब ढोंग करना, and pretend, to hide the truth and pretend. Mare's nest मतलब क्या है दोस्तों? नेस्ट मतलब क्या? जाल। मैट्स नेस्ट मतलब एक कॉम्प्लेक्स सिचुएशन, ठीक है, इल्यूजनरी सिचुएशन बोल सकते हैं या कॉम्प्लेक्स सिचुएशन, जो जिस सिचुएशन का कॉम्प्लेक्स सिचुएशन, जिस सिचुएशन का अभी तक सोल्यूशन नहीं निकला हुआ है, जहां पे अटके पड़े हैं सब लोग, ठीक है, जहां पे बैठे पड़े हैं सब लोग, जिसका पास सोल्यूशन ही नहीं, जिस चीज़ का सोल्यूशन ही नहीं है, तो उसको हम बोलते हैं मैट्स नेस्ट, एक कॉम्प्लेक्स सिचुएशन।
समझ में आया? तो दोस्तों लेटर एम रिलेटेड जितने सारे idioms & phrases थे sp bakshi में, हमने सारे एक एक करके देख लिया। आई होप आप इस चीज़ को समझ पाए हो, सारे idioms को समझ पाए हो, और आई होप कि आप इसको दोबारा आपको रिपीट ना करना पड़े। अगर मैं चाहूँगा कि आप इस चीज़ को रिपीट करो, फिर से वीडियो को देखो नेक्स्ट मतलब, अ, दो तीन दिन के बाद, ताकि फिर से ये चीज़ आपका रिवाइज हो जाए और लंबे समय तक याद रहे। Thank you so much for watching this video. Have a nice day, take care. अगले वीडियो में फिर से मिलते हैं।